तो हेलो गाईस सलाम नमस्ते केंचों कसकाई तो आपको मेरे पीछे का व्यूद देखके शाहिद पता चली गया होगा कि मैं कहां पर आया हूँ और मेरे वादे के मुताबे मैं आया हूँ च्छामनगर में लाकोटा तड़ाओ करके बहुती प्रफ्या चाहिए आते हां पर मै बनाना था तो हम आगे का वीडियो स्टार्ट करते हैं और अब मैं अपना वीडियो स्टार्ट कर रहा हूँ आपको वह टड़ाओ का मदलब सीन दिखाता हूँ एक ही सब्सक्राइब लूक अब यहां पर लॉक बनाना बहुत इन मजा आता है यहां पर और आज मैं स्पेशली यहां पर आया क्योंकि मेरी भी स्कूल स्टार्ट हो चुकी है तो मैं बहुत बीजी रहता हूँ तो इसलिए मैं आज संदे था तो मैं आज व्लोग बनाना आया और आगे का वीडियो मैं आपको यहां पर जितने भी चीज़े मैं आपको दिखाने वाला यहां से आपको दिखने तो यहां का व्यूदे कि साइट में कैसा है गया इस दिख रहा हुआ कि ऐसे मुझे पता नहीं है क्योंकि मैंने आपको पहले मंदब मेरे दूसरे व्लोग में बता है था कि मेरे फॉन की सिचुएशन क्या है तो इसलिए मैं ठिक से वीडियो नहीं नियों है बहुत मजसा आता है जोटेश करने के लिए एक अदर बहुत शारी छीज़ा है गार्डन भी अंदर वह पता नहीं अभी शाइद खुला होगे कि नहीं वह गार्डन खुला होगा तो मैं आपको बताऊंगा गाइस तो अब मैं नेक्स्स टोटिस्टन आपको दिखाने वाला हूँ बाइस गाइस मैं आपको एक चीज बताना चाहता हूँ जो यहां पर मुझे बहुत अच्छी लगी मैं आया बाद में तो दिखाता हो एक सेगें यह यह फिश है वो और यहां पर वह आम बेकर मतब वह लिखा हुआ है और यह इस आमेजिंग है ना गाइस मुझे बहुत पसंद आता है ऐसी चीज है और एक सेगने वह पर बहुत ज्यादा लोगों को यह लगता है कि वहां पर मतब जो लाकोटा लेखे वहां पर मतब कुछ खाने की जिज़ें नहीं मिलती है या फिर पाने की बूटल नहीं मिलती है यह कोई ठीक बात नहीं है देखिए मैं आपको बताता कि क्या मदब रेस्टोरेंट्स है की नहीं एक सेकंड बज़ेगा गाइस यह मुझे तो यह मेरी तोड़ी मास्ती कि आप यह दर देखिए यह यह देखिए आप एक रेस्टोरेंट है अमूलका कोच्छ वो है तो होता ही है गाइस अर्जगा होता है और थैंक्यू आपने मे देखिए अब हम आचके वह जगा पर जहां मुझे अच्छा लगता है आपको तिक यहां पर एकसरसाइज कर रहा है तो बेभी जाके एकसराइज को अब मिलते अगले लोकेशन पर गाइस देखिए अभी एकसराइज ही कर रहा हूं देखिए एकसराइज कर देखिए तो वहीं कर रहा था और अभी जा रहे हैं बाहर कि यहां पर जद्धा टाइम बिताएंगे तो मैं ब्लॉग कब बनाऊंगा ठीक है ना बाविभी कि लोग मेरे लिए बहुत इंपोर्टेंट है कि मैं हर संदे को यहां पर आने सकता और मेरे भी आने सकता है यहां पर सो मैं अगे की लोकेशन देखने जा रहा हूं और यह देखिए गाईज वह रेस्टोरेंट आपको ठीक से दिखा रहा हूं अभी तो शायद कोरोना है तो वह खुली नहीं होगी शायद पता नहीं खुली होगी की नहीं और गाईज यहां की मतलब आप जामनगर के हो तो पता ही होगा पर अगर आप बाहर के हो और आपको आना है तो यह मतलब कहीं भी आप पूछ लो ना कि मुझे यहां जामनगर में इसको तलाव की पार बोलते है पर आपको आना है न तो आप भी यही बोला था को मतब सब लोग वह दिखाएंगे वाउ एक मस्ट चीज़ आपको दिखानी है गाइस और दम यू ब्यूटिफुल यह मैंने पहली बार देखिए यहां पर समझ में नहीं आ रहा है क्या है पर बहुत अच्छा है जो भी है तो अब चलते हैं तो गाइस मैं लोकेशन पर आ चुका हूं और मतलब यह तड़ाओ की मतलब पाड़ है जो लाकोटा लेकर उसके अंदर यह गादन है कमला नहरूप पार्क और मैं उसके अंदर जा रहा हूं तो मैं आपको वह वह बच्चों की वह एक स्कैच्चू बनाई यह वह दिखाने वाला हूं और मैंने मास्क किसे लिए निकाल दिया क्योंकि यहां सब लोग मास्क उतार के बेठे दे जेखिए गाइस क्या ब्यूटिफूल मतलब मैं पता नहीं अकेला आया हो तो मुझे प मुझे तो बहुत मजा आता है यहां पर मैं खेलूंगा नहीं क्योंकि अभी बच्चों लोग अब में बड़ा हो चुका हूं और व्लॉक्स भी बना रहा हूं तो अभी तो नहीं बनाऊंगा अभी खेलूंगा नहीं ओ वाह यह भी मैंने अभी पहली बार देखा क्योंकि म कि उसका अंदर है तो यह मतलब कि गई का मजा रहा है यहां पर विद्देखिए कि किसा लगा आपनों बताना और नेक्स लोकेशन के लिए मैं गाइस मेरी बच्ची गई बच्ची गरी गई नहीं देखिए यहां पर जूले पर बेटा हूं थोड़ा रिफ्रेश्मेंट के लिए कि मैं सब्येसे घुमी रहूं और लॉग बनाने का कल से सथी अदंग कि बनाना है तो अभी तो बच्चे सामने खेल रहे हैं बहुत मजा आता है तो अब मिलते हैं सिधा नेक्स लोकेशं पर शॉरिया इसमें आपको कुछ दिखाने लगता हूं पर वह इसलिये क्यों सकते हैं तो आप चैसे कि आप एकसामपल की तरीके से अगर आप सुरत में रहेते हो और आपको यहां पर आना है तो आपको मतलब फोरोना का टाइम है तो वो कर्फ्यूब योगा तो भी आपको मतलब नहीं आप आओगे तो मतलब इसका मतलब यहने का यह है कि अगर आप नहीं आप आ सकते हो तो आप मतलब मेरा ब्लॉग देखके आप वहां से एंजॉयमेंट ले सकते हो और मतलब यहां पर फीजिक तो बैए तो बाइज आज मुझे बहुत मजाया है यहां पर रेक मेडिया आपको देखिए यह सारे बट्स दिखा था था यह की दिखा रहा है यहां से मतब कितना मजाद है बैठने में देखिये यह गाईज मुझे बहुत पसंद है तो मैं यहां पर बैखता हूं थोड़ी दे और यह सूंक सुने मुझे पसंद मैं यहां पर आया बैखने को आज ग्याइस में से भी ठग चुका हूं ला तो मुझे यहाँ का व्यू बहुत पसंद है और मतलब जब भी मैं यहाँ आता हूं मुझे बहुत मैं आता है कि व्लॉक्स बनाना एक मेरा शोक है मेरा लुषिम है कि मैं व्लॉगर बन जाऊं पर यहां का व्यू देखने के क्षेंग ओंदर हीं पानी के बीच में बना है यहां पर उसके बीच में enfSDय। करने है और है कि निए यहां पर अच्चा है और यहांपर तो यह तीनों चीज़ सकते बच्चों के साथ आना है आपको आशक्ते हो और मतब आप in जोई कर सकते लो तिन घंड़ा आप आराम से इद्वेगा सकते उसक्ति नबड़ा अंब यह शाइद तीन किलोमेटर जीतना है आपको चलना हो तो और मतफ बस बीच बीच में कई तो आपको पता चलेगा कि मतलब मज़ा किसे आता है और मैं तो भाई मैं तो आपको दिखा रहा हूं कि यह किसा मतलब आने जैसा है तो आप आओगे तो आपको बहुत मसा आएगा कि मुझे भी अभी स्कूल के बाद मैं सीटा यहां तो ती नहीं पर मैं थक जाता हूं मतलब बहुत दूर है मेरी सो फिर भी मैंने व्लॉफ बनाया है यह मैंनत मेरी आप देख ते हो यह नहीं पर मैं सुबह छे बज़े से उठ गया था और निकल गया था गुमने सो गाइस प्लीज एक लाइक एक सब्सक्राइब और कॉमेंट भी देना क्योंकि मुझे आपका मंदब कॉमेंट सेक्शन में कोई मैसेज दिखता है अगर आप दोगे तो मुझे पता चलेगा कि मेरी मिस्टेक्स कहां पर आप बोलेगे आप बोलोगे तो यह पता चलेगा ना गाइस जो गाइस प्लीज यह वीडियो लाइक करें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को और कॉमेंट भी देना है जाएज वाई फ्रव को बनाने वाला था और एक आपके लिए सप्राइज है जो आपको मतलब चांवन नगर में मतलब बहुत साथ जाथा लोगों को पता है कि खाने के जीज़े क्या हैं सब्सक्राइमस जाम नगर में तो वो उन पर एक व्लोग बननाने वाला हूं